Differential सभी फोर व्हीलर्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। व्हील्स को ड्राइव शाफ्ट के ज़रिए इंजन से पावर मिलती है। Differential का मेन फ़ंक्शन इंजन से पावर लेते हुए इन व्हील्स को अलग अलग आरपीएम पर टर्न करने में सक्षम करना है। मान लीजिए कि ये सारे व्हील्स एक टर्न लेने की कोशिश कर रहे हैं। ये बिल्कुल साफ़ है कि लेफ़्ट व्हील को राइट व्हील की तुलना में ज़्यादा दूरी तय करनी पड़ेगी। इसका मतलब ये है कि लेफ़्ट व्हील को ज़्यादा तेज़ी से रोटेट करना होगा। अगर इन व्हील्स को एक सॉलिड शाफ्ट का इस्तेमाल करके जोड़ा गया है, जैसे कि दिखाया जा रहा है तो इन व्हील्स को टर्न करने के लिए फिसलना पड़ता है। और यही differential मुख्य भूमिका निभाता है। Differential का सरल मैकेनिज्म इन दोनों व्हील्स पर पावर ट्रांसफ़र करते हुए लेफ़्ट और राइट व्हील को अलग अलग आरपीएम पर टर्न करने की अनुमति देता है। हम स्टेप बाय स्टेप तरीके से सीखेंगे कि differential ये कैसे अचीव करता है एक सरल कॉन्फ़िगरेशन का इस्तेमाल करके। इंजन से पावर को पिनियन गियर के माध्यम से रिंग गियर में ट्रांसफ़र किया जाता है। रिंग गियर एक स्पाइडर गियर से जुड़ा होता है, जो differential के एकदम बीच में होता है। स्पाइडर गियर दो प्रकार के रोटेशंस करने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र हैं, एक रिंग गियर के साथ और दूसरा अपनी एक्सिस पर। स्पाइडर गियर को दो साइड गियर्स के साथ मैश किया जाता है। इसलिए इंजन से पावर पिनियन से लेफ़्ट और राइट व्हील्स तक फ्लो करती हैं, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। अब कुछ अलग अलग केसेस को देखते हैं। वाहन सीधा चल रहा है। इस केस में स्पाइडर गियर रिंग गियर के साथ साथ रोटेट करता है, लेकिन अपनी एक्सिस पर रोटेट नहीं करता है। स्पाइडर गियर साइड गियर्स को धक्का देगा और उन्हें टर्न करवाएगा और दोनों एक ही स्पीड पर टर्न हो जाएँगे। या फिर जब वाहन सीधा चल रहा है तो स्पाइडर साइड गियर असेंबली एक सिंगल सॉलिड यूनिट की तरह चलेगी। अब वो केस देखते हैं जिसमें वाहन राइट टर्न ले रहा है। स्पाइडर गियर यहाँ एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। रिंग गियर के रोटेशन के साथ स्पाइडर अपने स्वयं के एक्सिस पर रोटेट करने के लिए मजबूर हो जाता है। तो स्पाइडर गियर में एक कंबाइंड रोटेशन होता है। साइड गियर पर कंबाइंड रोटेशन का प्रभाव दिलचस्प होता है। जब ठीक से मैश किया जाता तो साइड गियर की पेरिफेरल वेलोसिटी स्पाइडर गियर के समान होनी चाहिए। जब स्पाइडर गियर स्पिन करने के साथ साथ रोटेट भी कर रहा है, स्पाइडर गियर के लेफ़्ट साइड की पेरिफेरल वेलोसिटी स्पिनिंग और रोटेशनल वेलोसिटी का सम होती है, लेकिन राइट साइड ये दोनों के बीच का डिफरेंस होती है।
या लेफ़्ट साइड गियर में राइट साइड गियर की तुलना में ज़्यादा स्पीड होगी। इस तरह से differential अलग अलग स्पीड पर लेफ़्ट और राइट व्हील्स को टर्न करता है। लेफ़्ट टर्न लेते समय स्पाइडर गियर विपरीत दिशा में स्पिन करेगा। लोड उठाने के लिए आमतौर पर एक और स्पाइडर गियर जोड़ा जाता है। भारी वज़न उठाने वाले वाहनों के लिए चार स्पाइडर गियर अरेंजमेंट इस्तेमाल किया जाता है। अलग अलग आरपीएम पर व्हील्स को घुमाने की अनुमति के अलावा differential के दो और फ़ंक्शंस होते हैं। पहला, पिनियन रिंग गियर असेंबली में स्पीड कम करना है। इसके वजह से टॉर्क मल्टीप्लिकेशन होगा। दूसरा फ़ंक्शन पावर फ्लो डायरेक्शन को 90 डिग्री टर्न करना है। अब तक हमने जिस differential को समझा है, उसे एक ओपन या स्टैंडर्ड differential के रूप में जाना जाता है। ये विभिन्न आरपीएम पर व्हील्स को टर्न कर सकता है, लेकिन इसमें एक बड़ी खामी भी है। ऐसी स्थिति पर विचार करें जहाँ वाहन का एक व्हील एक ऐसे सरफेस पर हो जहाँ अच्छा ट्रैक्शन हो और दूसरा व्हील स्लिपरी ट्रैक पर हो। इस केस में एक स्टैंडर्ड differential फिसलते हुए व्हील्स को ज़्यादा पावर भेज देगा, इसलिए वाहन चल नहीं पाएगा। इस समस्या को दूर करने के लिए लिमिटेड स्लिप डिफरेंशियल्स की शुरुआत की गई है। हम उनके बारे में और जानेंगे एक अलग वीडियो में। Patreon.com पर आपकी सहायता हमें और अधिक वीडियोस को इंग्लिश से डब करने में मदद करेगी। धन्यवाद।